class 9th NCERT science का अध्याय तीसरा है परमाणु एवं अणु। तो इसके हम लोग जो पाठ के अंदर प्रश्न दिए गए हैं सभी प्रश्नों को हल करेंगे। देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न क्या है, एक अभिक्रिया में 5.3 ग्राम सोडियम कार्बोनेट एवं 6.0 ग्राम एथेनॉइक अम्ल अभिकृत है यानी मिला हुआ है, और क्या बनता है, ये रिएक्ट में हो गए तो मिलने से क्या बना प्रोडक्ट में 2.2 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड और 8.2 ग्राम सोडियम एथेनाइट। क्या बना, सोडियम एथेनाइट, और 0.9 ग्राम जल उत्पाद के रूप में बना प्रोडक्ट में, ठीक है। तो इस अभिक्रिया द्वारा दर्शाएं कि यह जो एक्सपेरिमेंट है द्रव्यमान संरक्षण के नियम का अनुरूप है। तो ये ठीक है, तो ये देखिए सोडियम कार्बोनेट एथेनॉइक अम्ल बनता है सोडियम एथेनाइट प्लस में कार्बन डाइऑक्साइड जल। तो कैसे मालूम चलेगा, तो द्रव्यमान संरक्षण के नियम के अनुसार दोनों तरफ एल एच एस और आर एच एस रिएक्ट और प्रोडक्ट में दोनों तरफ तत्व या यौगिक के परमाणुओं की संख्या हम देखेंगे, ठीक है, परमाणु बाहर देखेंगे कि बराबर है कि नहीं। अब ऐसे भी देखिए इन सब का दिया भी गया है, तो हल करते हैं। तो ऐसे हम लिखेंगे दी गई अभिक्रिया सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, प्लस में एथेनॉइक अम्ल सोडियम एथेनॉइड कार्बन डाइऑक्साइड जल। तो सबसे पहले अभिकारक इस तरफ है, ये साइड क्या है, अभिकारक है, ये पूरा जो है अभिकारक है, ठीक है, और ये क्या है, यहाँ से तीर के बाद ये प्रतिफल है। तो इसका भार देखिए दिया गया है आपकी बुक में 5.3 ग्राम प्रश्न में दिया गया है इसका भार ग्राम में, सोडियम कार्बोनेट का दिया गया 5.3 और एथेनॉइक अम्ल का 6.0, ये दोनों का हो गया एल एच एस में। और तीर का बाद देखिए सोडियम एथेनॉइक इसका है 8.2, कार्बन डाइऑक्साइड का सी ओ टू का 2.2 और जल का दिया गया है 0.9। इन सबको जब हम जोड़ते हैं तो आता है 11.3 और इसका भी आता है 11.3। तो इससे क्या परिणाम निकलता है, तो ये दोनों बराबर हो गए। इसका मतलब यहाँ दी गई अभिक्रिया जो है द्रव्यमान संरक्षण के नियम का अनुरूप है। क्यों? क्योंकि दोनों तरफ तत्व के परमाणुओं की संख्या बाहर जो है वो इक्वल है, बराबर है, ठीक है। तो यही आपका आंसर हो जाता है।
ये इसके बाद
दूसरा देखिए हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन द्रव्यमान के अनुसार वन एक अनुपात आठ के अनुपात में संयोग करके क्या करते हैं, जल का निर्माण करते हैं। और 3 ग्राम हाइड्रोजन गैस के साथ पूर्ण रूप से संयोग करने के लिए कितने ऑक्सीजन गैस द्रव्यमान की आवश्यकता होगी। काफ़ी सिंपल है। तो देखिए यहाँ पे 1 ग्राम, ये यहाँ पे ग्राम में बात की गई है द्रव्यमान, 1 ग्राम के लिए हाइड्रोजन के लिए 8 ग्राम ऑक्सीजन चाहिए, तो 3 ग्राम के लिए कितना चाहिए ऑक्सीजन, तो 24 चाहिए, गुणा हो जाएगा 3 से, ठीक है। तो कैसे हल करेंगे इसको, आइए करते हैं। तो देखिए हम इसे ऐसे हल करेंगे, हाइड्रोजन अनुपात ऑक्सीजन एक अनुपात आठ है, अर्थात 1 ग्राम हाइड्रोजन के लिए 8 ग्राम ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है। अतः 3 ग्राम हाइड्रोजन गैस के साथ पूर्ण रूप से संयोग करने के लिए ऑक्सीजन की कितनी आवश्यकता, आठ, तीन इंटू आठ यानी चौबीस ग्राम हो गया। अतः ये हो गया निष्कर्ष। अतः तीन ग्राम हाइड्रोजन गैस के साथ पूर्ण रूप से संयोग करने के लिए चौबीस ग्राम ऑक्सीजन गैस की आवश्यकता होगी। काफ़ी सिंपल सवाल है ये। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक तीसरा, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत का कौन सा अभिगृहित द्रव्यमान के संरक्षण के नियम का ये परिणाम को बताता है, कौन सा अभिगृहित बताता है, आइए देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए, डाल्टन ने परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया जिसमें टोटल छः अवगृहित दिए गए हैं। तो ये जो दूसरा अवगृहित है आपको लिखना है, दूसरा अवगृहित बताता है और ये आपको नोट डाउन भी कर लेना कर लेना है। जो है इस प्रकार है, परमाणु अविभाज्य सूक्ष्म कण होते हैं जो रासायनिक अभिक्रिया न तो सृजन होते हैं न ही उनका विनाश होता है, यानी परमाणु को न तो उत्पन्न किया जाता है न ही उसका विनाश भी हो सकता है। ये अभिव्या ये अविभाज्य ये सूक्ष्म कण होते हैं, ठीक है। तो यही हो गया द्रव्यमान के संरक्षण के नियम का ये क्या करता है, प्रतिपादन करता है, ठीक है, व्याख्या करता है। तो ये आपको लिखना है। इसके बाद देखिए चौथा क्या है, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत का कौन सा निश्चित अनुपात के नियम का व्याख्या करता है। तो डाल्टन का अवगृहित नंबर कौन सा, छः नंबर। किसी भी यौगिक के परमाणु की सापेक्ष संख्या एक निश्चित होते हैं, ठीक है, निश्चित अनुपात का प्रतिपादन करता है। जैसे जल ले लीजिए, जल को हम कहीं से किसी स्रोत से लें तो उसका हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात एक अनुपात आठ ही होता है, ठीक है। तो आपको लिखना है अवगृहित नंबर छः नंबर, और ये आपको पूरा लिखना है। इसके बाद अगला प्रश्न है हमारा, परमाणु द्रव्यमान इकाई को परिभाषित करना है। आइए करते हैं। देखिए यहाँ पे परमाणु द्रव्यमान इकाई उन्नीस सौ इकसठ में परमाणु द्रव्यमानों को ज्ञात करने के लिए परमाणु द्रव्यमान इकाई यानी कार्बन बारह सी बारह समस्थानिक को मानक संदर्भ में रूप में सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल तौर पे स्वीकार किया गया। क्या है? तो कार्बन बारह यानी सी बारह समस्थानिकों के एक परमाणु द्रव्यमान में यानी कार्बन के एक बटे बारहवें भाग के मानक परमाणु द्रव्यमान इकाई के रूप में लेते हैं, ठीक है, कार्बन के एक बटे बारहवें भाग के तौर पे लेते हैं। तो ये पूरा आपको लिखना है, ये हो गया। दूसरा देखिए क्या है, एक परमाणु को आंखों से देखना क्यों संभव नहीं है? तो परमाणु का आकार इतना छोटा होता है कि हम नंगी आंखों से नहीं देख सकते, इसका आकार छोटा होने के इसके बाद अगले पृष्ठ का प्रश्नों को देखेंगे।
तो
यहाँ पे देखिए निम्न के सूत्र लिखिए, हमें सूत्र लिखना है। पहला है सोडियम ऑक्साइड, तो क्या होता है इसका सूत्र? तो इस तरीके से आपको लिखना है एन ए टू ओ, ये हो गया सोडियम ऑक्साइड। दूसरा है aluminium chloride A L C L three, aluminium chloride. तीसरा देखिए sodium sulphide N A two S, sodium sulphide हो गया सोडियम। इसके बाद देखिए magnesium hydroxide M G O H two, ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हो गया, ठीक है। तो इसके बाद देखिए चारों का हो गया। अब इसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे निम्नलिखित सूत्रों को प्रदर्शित यौगिकों के नाम लिखना है। यहाँ पे क्या है, इनका नाम बताना है। तो क्या है, आइए करते हैं। तो पहले में A L two S O four three, देखो इसका नाम है एल्यूमिनियम सल्फेट। दूसरा है C S C L two calcium chloride इसका नाम है। तीसरा के टू एस ओ फोर यानी पोटेशियम सल्फेट नाम है, ठीक है। के एन ओ थ्री तो इसका क्या नाम है, पोटेशियम नाइट्रेट नाम है। इसके बाद C S C O three यानी कैल्शियम कार्बोनेट इसका नाम है। ये सारा हो गया यानी पांचों।
तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो इसी का देखिए तीसरा क्या है, रासायनिक सूत्र का क्या तात्पर्य है ये हमें बताना है। तो रासायनिक सूत्र की परिभाषा केमिकल फार्मूला किसे कहा जाता है? किसी रासायनिक यौगिक को इस प्रकार निरूपित किया जाता है, निरूपित करता है जिससे पता चलता है कि उस यौगिक में किन किन तत्वों से और कितने कितने परमाणुओं से ये पूरा यौगिक बनता है, तो उसे कहा जाता है रासायनिक सूत्र। इसके बाद चौथा देखिए, निम्न में कितने परमाणु विद्यमान हैं? तो पहला एच टू एस के अणु और दूसरा पी ओ फोर के आयन। तो पहले हम देखेंगे कितने विद्यमान है इसमें परमाणु। तो यहाँ समझिए पहले में क्या है एच टू एस, तो यहाँ पे एच टू एस में तीन परमाणु विद्यमान हैं, ठीक है, दो परमाणु हाइड्रोजन के यहाँ पे और एक परमाणु सल्फर के, ये पूरा आपको लिखना है। दूसरा देखिए क्या है, पी ओ फोर ये आयन है, तो इसमें कितने हैं, चार एक पाँच, यानी पाँच परमाणु विद्यमान हैं, एक परमाणु फास्फोरस के और चार परमाणु ऑक्सीजन के, ठीक है, ये बात आपको लिखना है। तो आइए इसके बाद देखते हैं अगले पृष्ठ के जो प्रश्न है। पहला देखिए क्या है, निम्न यौगिकों के आणविक द्रव्यमान का परिकलन हमें करना है, आणविक द्रव्यमान निकालना है। देखिए काफ़ी आसान है, तो आइए इसको हल करते हैं। देखिए कैसे होगा, काफ़ी ध्यान से समझना है ये आपको। तो टोटल कितने हैं, टोटल सात दिए गए हैं, टोटल आपको सात दिए गए हैं। पहला है हाइड्रोजन एच टू, तो, तो एच टू का निकालेंगे आणविक द्रव्यमान। हाइड्रोजन का आणविक द्रव्यमान होता है वन, ठीक है, परमाणु द्रव्यमान होता है वन, लेकिन यहाँ पे दो हाइड्रोजन परमाणु है इसलिए गुणा होगा तो इसका हो जाएगा दो, ठीक है, दो हो गया। इसके बाद ऑक्सीजन देखिए, ऑक्सीजन का आणविक द्रव्यमान होता है, परमाणु द्रव्यमान होता है सोलह, लेकिन यहाँ पे दो ऑक्सीजन परमाणु है, इसका मतलब सोलह दूनी बत्तीस हो गया। यहाँ पे देखिए क्लोरीन कितना है सी एल, तो इसका होता है पैंतीस पॉइंट फाइव, ठीक है, परमाणु द्रव्यमान, और ये दो है तो ये गुणा होगा तो हो गया इकहत्तर। इसी तरीके से कार्बन का परमाणु द्रव्यमान होता है, परमाणु भार होता है बारह, और इसके बाद प्लस एक नया देखिए नया तत्व है प्लस होगा, और ऑक्सीजन का होता है सोलह, लेकिन ऑक्सीजन कितना है, ऑक्सीजन परमाणु है दो, तो सोलह दूनी बत्तीस, तो टोटल जोड़ने पर आ गया हमारा चौवालीस। तो इसी तरीके से देखिए कार्बन का फिर बारह, ठीक है, और यहाँ पे देखिए कि दूसरा आ गया तो ये बीच में प्लस होगा। हाइड्रोजन का एक होता है, कितने कितने हैं तो चार हाइड्रोजन परमाणु हैं, तो चार यानी बारह चार सोलह हो गए, सब जुट जाएगा। कार्बन का बारह, कार्बन कितने हैं लेकिन दो है तो बारह दूनी चौबीस। हाइड्रोजन का एक, लेकिन कितने हैं हाइड्रोजन परमाणु, छः है, तो बारह यहाँ चौबीस और छः हो गया तीस, ठीक है। इसी तरीके से सी टू एच फोर का बारह इंटू दो प्लस वन इंटू फोर अट्ठाईस, और इस अमोनिया का एन एच थ्री नाइट्रोजन का चौदह होता है प्लस हाइड्रोजन का वन और ये तीन परमाणु हैं तो सत्रह हो गया। C S three O H, ठीक है, तो कार्बन का बारह, हाइड्रोजन का वन और ये तीन है, प्लस ऑक्सीजन का सोलह और देखिए अब प्लस वन हाइड्रोजन का वन, हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान वन, टोटल जोड़ने पर आ गया बत्तीस, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा काफ़ी आसानी से, इसी तरीके से आपको निकालना है। इसके बाद देखिए दूसरा क्या है, निम्न यौगिकों के सूत्र इकाई द्रव्यमान का परिकलन हमें करना है, तो इसका हमें निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी आसानी से हम निकालेंगे, यहाँ पे दिया भी गया है। करेंगे क्या कि जेड एन का कितना है, देखिए परमाणु द्रव्यमान है पैंसठ और ऑक्सीजन का हम जानते हैं कितना होता है, सोलह होता है, तो पैंसठ और सोलह को जोड़ देंगे, बस हो गया, निकल गया। देखिए यहाँ पे जेड एन का देखिए दिया गया है पैंसठ, तो हम यहाँ पैंसठ और एक अलग तत्व है तो प्लस होगा, ऑक्सीजन का होता है सोलह, छः और पाँच होगा ग्यारह, हासिल एक रिमाइंडर, और छः एक और सात और हासिल हो गया आठ, इक्यासी, ठीक है, इक्यासी यूनिट हो गया। इसके बाद दूसरा देखिए सोडियम क्या, इसके बाद देखिए दूसरा क्या है, दूसरा में है एन ए टू ओ, तो पुनः सोडियम का कितना है, देखिए सोडियम का होता है तेईस और ये कितना है, लेकिन तेईस है, लेकिन ये दो बार है तो ये गुणा होगा दो, ठीक है, प्लस ऑक्सीजन देखिए कितना होता है सोलह, तो इसको हम लोग जोड़ लेंगे, इसको हम लोग जोड़ लेंगे, तो तेईस दूनी छियालीस, फोर्टी सिक्स प्लस सोलह हो गए, छः छः बारह के दो, हासिल एक, चार एक पाँच एक छः, बासठ इसका आ गया। और इसी तरीके से देखिए तीसरा क्या है, तीसरा है के टू सी ओ थ्री, ठीक है। पोटेशियम कितना है, पोटेशियम कितना होता है, देखिए पोटेशियम का होता है उनचालीस, तो उनचालीस, लेकिन पोटेशियम परमाणु दो बार है, इंटू दो, बीच में अलग हो गया तो प्लस दो लगाएंगे। कार्बन का होता है बारह, हम जानते हैं, और देखिए कार्बन का दिया भी है बारह, और प्लस ऑक्सीजन का होता है सोलह, ऑक्सीजन का सोलह, लेकिन ये तीन बार है तो तीन से गुणा होगा तो सोलह इंटू तीन, तो टोटल हम कैलकुलेशन करेंगे तो कितना प्राप्त होगा, आइए करते हैं। तो उनचालीस दूनी कितना होता है अट्ठहत्तर प्लस बारह प्लस ये फोर्टी एट होगा, तो आइए जोड़ते हैं इसको, तो आठ दो दस और आठ अठारह, आठ हासिल वन हो गया, रिमाइंडर चार एक पाँच और ये पाँच और सात बारह और एक कितना तेरह, एक सौ अड़तीस, तो एक सौ अड़तीस ये प्राप्त हुआ, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके बाद अगले पृष्ठ के प्रश्न जो हैं देखिए, यदि कार्बन परमाणुओं के एक मोल का द्रव्यमान, यहाँ ध्यान देना है, एक मोल का द्रव्यमान जो है बारह ग्राम के बराबर है, तो कार्बन के एक परमाणु का द्रव्यमान हमें ज्ञात करना है। काफ़ी आसान सवाल है ये, तो ऐसे हम हल करेंगे। एक मोल का द्रव्यमान बारह ग्राम, तो एक मोल परमाणु जो है, ये एक मोल परमाणु यानी एवोगाड्रो संख्या होती है सिक्स पॉइंट दो दो इंटू दस के पावर तेईस, इतने परमाणु होते, एक मोल में परमाणु होते। यानी ये जो है देखिए ये किसके बराबर हो गया, बारह ग्राम के बराबर हो गया। एक मोल बारह ग्राम के बराबर है और एक मोल में इतना परमाणु होते हैं, एवोगाड्रो संख्या कहा जाता है। ठीक है, तो ये दोनों बराबर है, इसका मतलब ये भी इसके बराबर होगा। परमाणु की संख्या में बारह ग्राम में इतने हैं तो एक परमाणु में कितने हैं, तो बारह ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पे हम कैंसिल आउट करेंगे, छः दूनी बारह तो दो होगा, और ये दस के पावर तेईस ऊपर जाएगा तो माइनस में होगा, तो दो इंटू दस के पावर माइनस तेईस ग्राम हो जाएगा इसका फाइनली आंसर। ठीक है, दूसरा देखिए क्या है, किसमें अधिक परमाणु होंगे, किसमें अधिक परमाणु होंगे, दो यहाँ पे बताया गया है, सौ ग्राम सोडियम में होंगे या सौ ग्राम लोहा में होंगे। तो कैसे निकालेंगे हम, आइए निकालते हैं। यहाँ पे कुल द्रव्यमान दिया गया है देखिए सौ ग्राम, और इस तत्व का द्रव्यमान दिया गया है अलग अलग दिया गया है, इसको हम ऐसे ज्ञात करेंगे। तो इसका फॉर्मूला होता है ग्राम परमाणु से हम ज्ञात करेंगे, ग्राम परमाणु का फॉर्मूला द्रव्यमान बटे परमाणु द्रव्यमान। तो सबसे पहले सौ ग्राम सोडियम में देखेंगे तो कितना है टोटल, सौ है और सोडियम का तेईस है, तो ये कैंसिल आउट हुआ, four point three four seven gram परमाणु आ गए। और इसी तरीके से सौ ग्राम लोहा में देखेंगे तो द्रव्यमान कुल है सौ और सोडियम और लोहा का कितना दिया गया है देखिए बुक में छप्पन दिया गया है, तो बटे छप्पन, तो ये कैंसिल आउट हुआ वन पॉइंट सेवन एट हो गया। तो कौन ज़्यादा है, ये तो ज़्यादा है, अतः सोडियम का अधिक होंगे, यही तो हमें बताना है। तो समाप्त होता है आज का सेशन। उम्मीद करता हूँ सारे सवाल आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।